Hello everyone, welcome to Goldy's Tasteful Kitchen. आज हम लेकर आए हैं आपके लिए कोफ्ते की सब्जी, और वो है पालक के कोफ्ते। सर्दियां शुरू हो गई हैं, पालक, मेथी, बथुआ सब आना शुरू हो गया है। तो ये रेसिपीज मैं आपसे शेयर करती रहूंगी जितनी भी हरी सब्जियां हैं। ये देखिए, पालक को मैंने अच्छे से धोकर बारीक काट लिया है, और ये धोना बहुत ज़रूरी है। आप 2-3 बड़े पतीले में पानी लेके धोइए, भिगो के रखिए, उनकी मिट्टी साफ हो जाए, फिर उसको निचोड़कर तब आप उसको बारीक काट लीजिए। ये हमने 3 बड़ी प्याज को काट लिया है बारीक, 3 टमाटर को हमने प्यूरी बना लिया है, पीस लिया है। ये हमने बेसन लिया है 1 कप के करीब, जितना हमें यूज़ करना होगा वो हम डालेंगे। और ये मैंने सारे मसाले लिए हैं, जो भी मैं यूज़ करती जाऊंगी आपको बताती जाऊंगी। ये अदरक लहसुन का 1 टेबलस्पून पेस्ट है, 1 हरी मिर्च है। आप हरी मिर्च को भी इसके साथ पीसकर पेस्ट बना सकते हैं। जो भी ज़रूरत होगी बीच बीच में मैं आपको बताती रहूंगी, उसके लिए आपको वीडियो पूरी देखना बहुत ज़रूरी है। तेल मैंने गरम करने के लिए चढ़ा दिया है। तो सबसे पहले हम कोफ्ते की तैयारी करते हैं। ये लिया है हमने पालक, इसमें डालेंगे हम बेसन और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे Garam Masal, Dhaniya Powder, Dhaniya Powder ज़्यादा डालिए, थोड़ा सा Haldi, थोड़ा सा Red Chilli Powder, बहुत थोड़ा थोड़ा टेस्ट के अकॉर्डिंग, नमक। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और 2 टीस्पून मैं इसमें डालूंगी थोड़ा गरम तेल। हल्के हाथ से ऐसे मिक्स करेंगे। देखिए, मिक्स करते करते जो बेसन है ना वो कितने अच्छे से इसमें मिक्स हो गया है। तो आप केवल देखेंगे कि कितना बेसन आपको बाइंडिंग के लिए चाहिए और आपके कोफ्ते जो हैं वो इजीली बनना शुरू हो जाए। देखिए, ऐसे स्टिकी होना शुरू हो जाए, देख रहे हैं ना आप। तो अब इसको करते हैं अच्छे से मिक्स। ये देखिए, मैंने एक इसमें डाल के देखा है, हमारा कढ़ाई का जो ऑयल है वो ठीक है ना, बहुत ज़्यादा तेज गर्म होना चाहिए ना बहुत ठंडा। ये देखिए, इस टाइप से मैंने एक छोटा सा डाला है, तो आप पहले डाल के देख लें कि बाइंड हो रहा है कि नहीं। ये मिक्सचर बन गया है। <clears throat> हम पानी का हाथ लगाएंगे और इसको ऐसे छोटे छोटे गोल बनाएंगे इसके। आप चाहें तो चपटे बना सकते हैं, आप चाहें तो ओवल शेप में बना सकते हैं। इस टाइप से हम इसके सारे बना लेंगे और इसको डीप फ्राई करने के लिए डाल देंगे। तो इस तरह से हम ये गोल बनाते जाएंगे और साथ साथ इसमें डालते जाएंगे।
देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं। ये देखिए, इनको अब एक से 2 मिनट हम ना इनको बिल्कुल हिलाते नहीं हैं, फिर उसके बाद देखते हैं तो ये देखिए चिपकते नहीं हैं बिल्कुल भी, लेकिन अंदर से पक जाने चाहिए, अंदर से कच्चे ना रहें, उसका हमें ध्यान रखना है। तो यानी हमने 2 कप कटा हुआ पालक लिया है, तो उसमें हमने जो बेसन है वो उसके अकॉर्डिंग मिलाया है कि हमारा कहीं पालक ज़्यादा गीला तो नहीं है। इस तरीके से हम इनको पलट लेंगे, उलट पलट के सेक लेंगे सारे। देखिए पीछे की तरफ से ये बहुत अच्छा सा ब्राउन, जो हमने सबसे पहले डाला था वो अच्छा ब्राउन हो गया है। ऐसे हमें सेकना है। देखिए अब ये बहुत अच्छे से ब्राउन होना शुरू हो गए हैं और जैसे ही हल्का ब्राउन और होते हैं हम इनको निकाल लेंगे। बस अब हम इनको निकाल लेंगे अच्छे से, एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसकी ग्रेवी बनाने की तैयारी करते हैं। ये देखिए कितने सुंदर ये लग रहे हैं। तो हमने पैन में तेल गरम होने रख दिया है, 3 टेबलस्पून ऑयल है और ये डालेंगे हम इसमें तेज पत्ता, 1 टीस्पून जीरा, कटा हुआ प्याज। तो अब हमने ये पूरी प्याज डाल दी है, जीरा, तेज पत्ता और प्याज डाल दिया है और इसको हम ब्राउन होने तक भूनेंगे। अच्छा ब्राउन करेंगे हम इसको। 2 पिंच इसमें हींग डाल रहे हैं और इसको भूनेंगे। आप ये सब्जी जरूर बनाकर देखिएगा, बहुत टेस्टी है। देखिए प्याज ब्राउन होना शुरू हो गया है। अब हम इसमें ये पेस्ट और हरी मिर्च डाल देंगे। अगर हम शुरू में डालते हैं कच्ची प्याज के साथ तो ये चिपकना शुरू हो जाता है, प्याज भुनने में फिर और टाइम लगता है। तो ये इस समय डाल दें आप और फिर 1 मिनट के लिए हम अच्छे से भूनेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फैमिली फ्रेंड्स में, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि मेरी लेटेस्ट अपडेट्स आप तक पहुंच सके। कुछ समय से मेरी रेसिपीज़ इरेगुलर रही हैं, अब मैं कोशिश करूंगी कि रेगुलर डालूं, तो आप ज़रूर मुझे फॉलो कीजिए। ये देखिए प्याज जो है वो भुनना शुरू हो गया है। देखिए ये प्याज भुन गई है। इसमें हम डालेंगे हल्दी, आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच कश्मीरी देगी मिर्च, Kitchen king 1 teaspoon और नमक स्वाद के अनुसार। नमक हमने कोफ्ते में भी डाला है तो आप नमक डालते हुए ध्यान रखिएगा। इसको अच्छे से भूनेंगे मसाले को और सूखा धनिया पाउडर भी आप इसमें डाल सकते हैं। अब हम प्याज भुन गई है, मसाले अच्छे से भुन गए हैं, खुशबू आ रही है, तो हम डाल देंगे इसमें टोमेटो प्यूरी।
इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको हमें 5 से 7 मिनट अच्छे से भूनना है, जब तक सब्जी जो है वो ऑयल ना छोड़ दे। थोड़ी देर हमने इसको ढक के पका लिया है और ये देखो ये भुनना शुरू हो गया है। अभी और हम इसको भूनेंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आना शुरू हो गया है। ये देखिए मसाला जो है वो बहुत अच्छे से भुन गया है, ऑयल छोड़ दिया है और इसमें पानी भी नहीं रहा है, बिल्कुल पानी नहीं है। बहुत अच्छे से इकट्ठा हो रहा है, सूख गया है एकदम। अदरवाइज टमाटर की कच्चे की स्मेल आती है। तो अब हम इसमें डालेंगे पानी और इसको करेंगे मिक्स। देखिए कितना अच्छा सब्जी का कलर आया है। और इसको उबलने देंगे। हम थोड़ा सा जो पानी है वो थोड़ा ज़्यादा ही डालेंगे क्योंकि कोफ्ते पी जाते हैं और बाद में तरी जो है वो थिक हो जाती है। तो ये देखिए बहुत आसान सी मैंने ये रेसिपी आपको बताई है, क्योंकि अगर काजू का पेस्ट और ये डालेंगे तो वो रिच हो जाती है। डेली जो आप अपने घर के सामान के साथ फटाफट बना सकते हैं उस तरह की ये रेसिपी है।
अब हमने इसको ढककर भी पका लिया है ग्रेवी को। देखिए कितना सुंदर इसका कलर आया है। ये देखिए इस समय हम, और थिक है ग्रेवी, ऐसे नहीं है कि बहुत पतली है। ये रेगुलर जो हम ग्रेवी बनाते हैं ना सब्जियों के लिए, उसी ग्रेवी में तो येलो ग्रेवी और ग्रीन कोफ्ते, देखिए कितना बढ़िया आपका ये लग रहा है। 1 मिनट और हम इसको ढककर पकाएंगे। तो ये देखिए बहुत अच्छे ये कोफ्ते बन गए हैं। अब हम इसको ढककर 1 मिनट के लिए और पकाएंगे और ये बहुत सॉफ्ट और बहुत बढ़िया लगने वाले हैं। और लास्ट में हम डालेंगे इसमें थोड़ा Garam Masal, थोड़ा सा कटा हुआ धनिया। और देखिए हमारे यमी से लगने वाले कोफ्ते कितने सुंदर, कितने टेस्टी लग रहे हैं। अब हम इसमें मलाई भी डाल दें, थोड़ी सी मलाई से गार्निश कर दें। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो कीजिए, नहीं तो रहने दीजिए। और ये देखिए लग रहा है ना यमी। तो मैं प्लेटिंग नहीं कर रही हूँ, यही फोटो डाल रही हूँ। आशा करती हूँ आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। Thank you so much for watching my recipe.